हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल गुरुमंत इंस्टीट्यूट पर। आज का ये वीडियो कक्षा बारह है, देखिएगा कक्षा बारह है, मैथमेटिक्स का है। मैथमेटिक्स में हमारा एक्सरसाइज 4.3 चल रही थी, तो उसी का ये पार्ट टू है। हालाँकि ये वीडियो मेरे को एक ही पार्ट में बनानी चाहिए थी, ये छोटी सी एक्सरसाइज है, मात्र पाँच सवाल थे, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ मैंने समझाई थी। देखिएगा इस एक्सरसाइज में आपको उपसारणिक और सहखंड निकालने थे, तो उन्हीं सवालों को करेंगे हम आगे के जो छोड़ दिए थे। ये सवाल मैंने करा दिए थे। अब सीधे सीधे आते हैं अपने आज के सवाल पर। देखिएगा आज का सवाल कौन सा है, ये इस वाले सवाल में भी आपको क्या निकालना है, यानी कि आपको उपसारणिक और वह आपको सहखंड निकालने हैं। ध्यान से समझ लीजिएगा उपसारणिक और सहखंड कैसे निकालते हैं। सवाल यह है आपका इसके उपसारणिक और सहखंड, जैसे तीन बाई तीन का है तो उसमें हमको कि कितनी रो है इसमें, जैसे कि ये आपका पहली रो, ये आपका दूसरी रो, ये आपका तीसरी रो, ऐसे ही ये आपका पहला C one, column one, column two और कॉलम थ्री। इससे ही आपका देखिएगा एक बार पहली रो पहला कॉलम, पहली रो दूसरा कॉलम, इस तरीके से निकालते हैं हम। एम वन वन, ग्यारह बारह तेरह, इक्कीस बाईस तेईस, इकतीस बत्तीस तैतीस, इस तरीके से। जैसे देखिएगा अब आपको देखो अच्छे से जब समझ में आते हैं जब हम करते हैं। जैसे देखिएगा ये सवाल है, ध्यान से समझिएगा ये। अब आपको क्या करना है देखिएगा, पहले निकालेंगे हम एम वन वन, मतलब पहली रो पहला कॉलम। तो पहली रो छुपा लो और पहला कॉलम छुपा लो, तो क्या बचेगा, ये वाले एलिमेंट आपके बचे हुए हैं। कौन कौन से एलिमेंट बचे हुए हैं, पांच माइनस एक, एक दो, पांच माइनस एक, एक दो। अब इसको सॉल्व कर दीजिएगा। इसको सॉल्व कैसे करेंगे, पांच की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, पांच दूनी दस, फिर माइनस माइनस ये फॉर्मूले में होता है, एक की मल्टीप्लाई जब माइनस एक में करेंगे तो ऑलरेडी माइनस का एक आएगा। तो इसको क्या कर देता है, हम दस और एक कर देंगे, यानी दस और एक प्लस का हो जाएगा वन, दस और एक कितना हो जाएगा ग्यारह। ये आपका निकल कर आ गया, एम ग्यारह की वैल्यू ग्यारह ही आ गई, ठीक है। इसी तरीके से अब आ जाते हैं अपने दूसरे पर। ये कौन सा निकालना है, एम वन टू, यानी कि पहली रो दूसरा कॉलम, पहली रो और दूसरा कॉलम छुपा लेंगे तो क्या चीज दिखाई दे रही है आपको, ये वाले तीन एलिमेंट आपको दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन और चार, तीन जीरो माइनस एक दो, तीन जीरो माइनस एक दो। इसको सॉल्व करेंगे हम, किस तरीके से सॉल्व करेंगे भाई, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तीन दूनी छह, फिर माइनस जीरो की मल्टीप्लाई एक में करेंगे जीरो हो जाएगा, और छह में जीरो जाएंगे तो छह बचेंगे, ठीक है। इसी तरीके से आपको ये सारी वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे देखिएगा अब ये तीसरी रो तीसरा कॉलम लेंगे, तीसरी सॉरी पहली रो तीसरा कॉलम, यानी कि एम वन थ्री देखिएगा, पहली रो तीसरा कॉलम, तो कितना बचेगा तीन पांच जीरो एक, ये आपका बच के तैयार हो गया है, ठीक है। क्या बचा हुआ है ये देखिएगा, ये वाले एलिमेंट बचे हुए हैं, इसको सॉल्व करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एकन तीन माइनस ज़ीरो की मल्टीप्लाई ज़ीरो, पाँच में करेंगे ज़ीरो हो जाएगा, तीन में से ज़ीरो जाएगा तो तीन बचेंगे। बात समझ रहे हो, चीज़ों को ज़ीरो लेवल से सीखो। अब देखिएगा, इसको देखिएगा, ये टू वन यानी कि दूसरी रो पहला कॉलम, दूसरी रो पहला कॉलम का मतलब क्या है, दूसरी रो और पहला कॉलम ये छुपा लेंगे, इनसे कोई लेना देना नहीं है, तो क्या बचेगा आपका ज़ीरो चार माइनस एक दो, ज़ीरो चार एक दो बचा। इसको सॉल्व करेंगे, ज़ीरो की मल्टीप्लाई दो में करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा, एक की मल्टीप्लाई चार में करेंगे तो चार हो जाएगा माइनस, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, माइनस का चार आ जाएगा। ऐसे ही इसको सॉल्व करेंगे, दो दूसरी रो दूसरा कॉलम, देखिएगा दूसरी रो दूसरा कॉलम, तो वन ज़ीरो चार दो, वन ज़ीरो चार दो ये बचेगा। इसको हम सॉल्व करेंगे, कैसे करेंगे, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, एक दूनी दो माइनस ज़ीरो की मल्टीप्लाई चार में करेंगे ज़ीरो हो जाएगा, दो में से ज़ीरो जाएँगे तो दो ही बचेंगे। ओके, इसको और आगे सॉल्व करते हैं। अब की बार हमारा कौन सा एलिमेंट आएगा, देखिएगा, इसमें आया है दूसरी रो यानी कि दूसरी रो और ये तीसरा कॉलम यानी कि तीसरा कॉलम क्या दिखाई दे रहा है आपका, वन ज़ीरो, तो ये वाले दिखाई दे रहे हैं एलिमेंट, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे एक एकन एक माइनस ज़ीरो, तो ये कितना हो जाएगा, एक बचेगा। अब की बार आपका कितना है, तीसरी रो पहला कॉलम यानी कि तीसरी रो पहला कॉलम ज़ीरो पाँच चार एक, ठीक है, तो ये आ गया ज़ीरो पाँच चार माइनस एक, इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ज़ीरो हो जाएगा माइनस पाँच चौके हो जाएँगे बीस, और कितना आ जाएगा माइनस का बीस बचेगा। ओके, चलिएगा इसको सॉल्व करेंगे। आगे देखिएगा, अब की बार, अब की बार क्या लेंगे, चलो भाई हाँ, तीसरी रो यानी तीसरी रो दूसरा कॉलम, इसमें दूसरा कॉलम, इसमें तीसरी रो तीसरा कॉलम, क्या क्या दिखाई दे रहे हैं ये देखिएगा, ये एक तीन चार माइनस एक, एक तीन चार माइनस एक, एक की मल्टीप्लाई माइनस में एक में करेंगे माइनस का एक हो जाएगा, तीन की मल्टीप्लाई चार में करेंगे तो तीन चौक बारह है, तो कितना आ जाएगा माइनस का तेरह आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से एक की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, एक पंजे पांच माइनस तीन की मल्टीप्लाई करेंगे ज़ीरो, तो कितना आ जाएगा पांच आ जाएगा। बात समझ रहे हो, ये कहाँ से आए, ये वाले, ये आपके बच गए। ठीक है, इस तरीके से आपको देख लेना है, ठीक है, कौन कौन सा करना है। ये तो शिट, हमारा गिलास गिर गया है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, चलिएगा। अब आपको क्या करना है, ध्यान से समझेंगे, ये सारी वैल्यू आपकी निकल आई, अब यहीं से आपको निकालना है। अब ये तो क्या निकले हैं, ये निकले हैं आपके उपसारणिक। अब यहीं से मैं आपको निकालना बताता हूं कि सहखंड कैसे निकालेंगे। देखिएगा, सहखंड, सेकंड यानी कि ए वन वन, देखिएगा ये ग्यारह है, उसी तरीके से बस माइनस वन की पावर ये नंबर आपस में जुड़ जाते हैं, एक प्लस एक, और यहाँ पे एम वन वन लिखेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी देखिए, यहाँ पे माइनस वन की पावर यदि सम संख्या है तो प्लस का वन आएगा, प्लस का वन इंटू, और इसकी वैल्यू कितनी है, ग्यारह है, ग्यारह, ग्यारह की मल्टीप्लाई प्लस के एक में करेंगे तो ग्यारह ही रहेगा। इसी तरीके से ए बारह की वैल्यू निकालेंगे तो माइनस वन की पावर, सीधे सीधे इन दोनों को जोड़ के रख दूँगा, दो और एक तीन, ठीक है, और एम बारह माइनस वन की पावर कितना है तीन, यानी विषम संख्या, और विषम संख्या का मतलब यहाँ पे आएगा माइनस का वन इंटू एम ट्वेल्व की वैल्यू है छह, छह की मल्टीप्लाई माइनस एक में करेंगे तो माइनस का छह आ जाएगा। ऐसे ही ए तेरह, ए तेरह की लिखाएँगे माइनस वन की पावर इन नंबर्स को आपस में जोड़ देंगे चार हो जाएगा, और एम तेरह, ठीक है, माइनस वन की पावर सम संख्या, सम संख्या की जगह पर प्लस का वन आएगा इंटू, और तेरह की वैल्यू कितनी है तीन, और तीन की मल्टीप्लाई एक में कर देंगे हो जाएगा तीन, तो ए तेरह इस तरीके से निकल आया। ऐसे ही आगे निकालेंगे हम, देखिएगा सारी वैल्यू इसी तरीके से निकल जाएँगी। यहाँ पर दो एक यानी कि इक्कीस निकालेंगे। अब मैं आपको शॉर्ट ट्रिक आपको बता दे रहा हूं, यदि ये क्या है ध्यान से समझिएगा, यदि ये दो और एक तीन बैठा है तो तीन बैठा है तो यहाँ पर बस ये इक्कीस ही लेंगे, बस माइनस लगा देंगे। माइनस लगाएँगे तो यहाँ पर देखिएगा ऑलरेडी यहाँ पर कितना है, माइनस का एक तो रहेगा ही रहेगा, इंटू माइनस का चार, यानी कि ये माइनस का वन लगा दो बस इसके साथ में, तो ये आ जाएगा, तो ये प्लस के चार हो जाएगा। कुल मिलाकर बात ये है, अब आपको और शॉर्ट ट्रिक बताऊँगा कि यदि यहाँ पे ए बाईस ये दोनों बैठ के जोड़ के सम बैठ रहा है तो ये ज्यों का त्यों रख देंगे एम तेईस की वैल्यू, सीधे सीधे कितना आ जाएगा वन। लेकिन यदि यहाँ पर जैसे कि ए दो तेईस यानी कि ये दोनों विषम संख्या बैठ रही है तो यहाँ का जो भी चिन्ह होगा उसको बदल देंगे तो प्लस का बीस आ जाएगा। ठीक है, बस बात समझ ले जाओ क्या करना है हमको। ऐसे ए इकतीस निकालना है, तीन और एक चार सम संख्या है तो सम संख्या पर हमको क्या करना है देखिएगा, सॉरी दो तीन की जो वैल्यू थी वो वन, ये तो बाईस की वैल्यू दो थी, देखिए यहाँ पर पूरा गड़बड़ कर दिया मैंने, देखेंगे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर इसको देखिएगा, ये पूरी की पूरी वैल्यू गलत लिख दी है। यहाँ पर देखिए ए बाईस यानी कि सम संख्या है, सम संख्या पर हम बाईस की वैल्यू जो का त्यों रख देंगे, ये बाईस की वैल्यू है दो। विषम संख्या आएगी तो इसका बदल लेंगे चिन्ह, एम यहाँ पे कौन सा तेईस, एम तेईस, एम तेईस कितना ये है, इसका चिन्ह बदल लेंगे तो माइनस का एक। यहाँ पर इकतीस सम संख्या है, सम संख्या इकतीस की वैल्यू जो कहते हो यानी कि माइनस का बीस आ जाएगी।
ऐसे ही ए बत्तीस बत्तीस की वैल्यू पर क्या होगा? चेंज होगा। चेंज क्यों होगा? क्योंकि बत्तीस क्या है? एक विषम संख्या है तो यहाँ पर माइनस लग जाएगा, इसको चिन्ह बदल देंगे यानी प्लस का। ऐसे ही ए तैतीस, बस ये याद रखना है, ये ज्यों का त्यों आ जाएगा, तीन और एक छह है तो एम तैतीस की वैल्यू वही आ जाएगी। बात समझ में आ रही है? एक्चुअली में कौन सा फॉर्मूला चल रहा है? ये वाला फॉर्मूला चल रहा है साथ में। ठीक है, ये सवाल हो चुका है। अब आ जाते हैं अपने अगले सवाल पर, देखिएगा ये वाला सवाल। इस सवाल में आपको क्या करना है, दूसरी पंक्ति के अवयव के सहखंडों का प्रयोग करके इसका मान निकालना है। कोई दिक्कत नहीं है आपका, हमको ये बराबर निकालना है। यहाँ पर है पांच तीन आठ दो जीरो एक एक दो और तीन, ये देखिएगा। अब मैं आपको बता रहा हूं, plus minus plus minus plus minus plus minus plus, इस चिन्ह में लेते हैं। अब यदि आपसे कह रहा है कि दूसरे के हिसाब से चलना है तो यहाँ वाला पहला वाला जो ये वाले हिसाब से चलेंगे हम, तो ये पहले वाला देखिएगा, हमेशा देखिएगा ये वाला इसके हिसाब से चलेंगे तो ये वाला हमेशा माइनस का लिया जाएगा, यानी जो भी है यहाँ पर उसमें माइनस लगा देना है, माइनस का दो, ठीक है। ये फिर आप दूसरे वाला प्लस में लिया जाएगा, जो भी है वो ज्यों का त्यों लिया जाएगा, यानी प्लस ये हो जाएगा जीरो फिर, ठीक है। और फिर ये माइनस का लिया जाएगा, यानी ये वाला टर्म आपका माइनस का लिया जाएगा, माइनस और ये। अब देखिएगा, अब ये वाला दो लिया है तो आप इस वाली लाइन से तो आपको कुछ लेना नहीं है, इसको छुपा लेंगे क्योंकि हम दो वाली लाइन ले लेंगे। तीन आठ दो तीन बचेगा, तीन आठ दो तीन बचेगा। जब जीरो वाले लाइन ली है, ये पहले इसको मिटा दे रहा हूं आपका, ये देखिएगा, ठीक है, यहाँ पर दो था, ओके। अब कि ये वाली लाइन हमने ली है तो इस वाली लाइन से तो कोई लेना देना नहीं है आपको। जब ये छुपा ली तो ये वाला एलिमेंट बचेंगे पांच आठ और एक तीन। ऐसे ही अब की बार कौन सा लेंगे, अब की बार इसको नहीं, अब की बार ये वाली लाइन छुपाएंगे, ये वाली, और इस वाली से छोड़ा देंगे, कितना बच रहा है आपका ये पांच तीन और एक दो, बस इसको सॉल्व कर देंगे, उत्तर आपका आ गया। कैसे आ गया ये देखिएगा, माइनस का दो, तीन तिया हो जाएंगे नौ, फिर माइनस दो की मल्टीप्लाई आठ में करेंगे, दो अट्ठे सोलह। ये जब जीरो आ जाती है तो ये पूरा टर्म जीरो ही मान लिया जाता है, क्योंकि जीरो की जब मल्टीप्लाई होगी किसी भी चीज में तो जीरो हो जाएगा। ये माइनस का वन है इंटू पांच की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, पांच दूनी दस, फिर माइनस एक की मल्टीप्लाई तीन में करेंगे, एक तिया तीन। इसको सॉल्व कर देंगे, माइनस दो मल्टीप्लाई नौ में से सोलह जाएंगे तो माइनस के छह बचेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत, सॉरी सात, सात बचेंगे, ठीक है, नौ और सात सोलह होते हैं ना, सात बचेंगे। ये खत्म कहानी, माइनस का वन मल्टीप्लाई दस में से तीन जाएँगे तो यहाँ पर सात बचेंगे। ये सात दूनी चौदह, यानी प्लस के चौदह हो जाएँगे, माइनस सात एकन सात, चौदह में सात जाएँगे सात। ये डेल्टा का मान निकल कर आ गया, तो इसका मतलब डेल्टा बराबर सात निकल कर आ गया, यही आपका आंसर होगा। ठीक है, इसी तरीके सवाल करने हैं आपको। एक सवाल और है लास्ट, देखिएगा चौथा सवाल, इसको और देख लीजिएगा। इसमें आपको तीसरे के खंड, यानी कि ये देखिएगा, ये हमको दे रखा है सवाल, यानी कि डेल्टा का मान निकालना है। One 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 X Y Z और वाई जेड जेड एक्स और एक्स वाई, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें तीसरी पंक्ति यानी तीसरे स्तंभ, ध्यान समझिएगा, ये चीज तो हमने ध्यान ही नहीं दिया, उसमें क्या था, दूसरी स्तंभ था या रो थी, हाँ पंक्ति, दूसरी पंक्ति यानी इस तरीके से। अब के इसमें कौन सा करना है, देखिएगा तीसरा स्तंभ, ध्यान से समझिएगा चीजों को। देखिए आपको क्या करना है, तीसरा स्तंभ यानी स्तंभ बोले तो कॉलम, तीसरा कॉलम ये है, और ये किस तरीके से लिया जाए, कौन कौन से चिन्ह लिया जाए, plus minus plus minus plus minus और प्लस माइनस प्लस। तो इस वाले के हिसाब से चलेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। पहले ये वाला लेंगे यानी कि वाई जेड लेंगे, तो क्या लिखेंगे देखिएगा, इससे तो कोई लेना देना है नहीं आपका, स्तंभ से तो कोई लेना देना नहीं है। अब जब ये वाला लिया तो इसको छुपा लेंगे तो कितना दिखाई दे बच रहा है आपका, वन वन वाई जेड, ठीक है, ये हो गया। अब की बार ये वाला एलिमेंट लेंगे तो इसमें माइनस लगा देना है, यानी कि जो भी यहाँ पर रहा है रहेगा, यानी कि ये जेड एक्स, इसमें माइनस लगा देंगे जेड एक्स। जब ये वाला लेंगे तो इस वाले को छुपा लेंगे अब की बार इस तरीके से, तो क्या बचेगा, वन एक्स वन एक्स और वन जेड वन जेड, ठीक है। अब फिर इस वाले की वैल्यू आ गई तो ये प्लस, यहाँ पर कौन सा है, ये है आपका एक्स वाई, ठीक है, ये सॉरी ये हमने क्या जेड क्यों लिख दिया, ठीक है, ये तो अब की बार इसकी वैल्यू इसकी वाली आई है, तो यहाँ पर हमको कितना लिखना है, एक्स वाई लिख देना है, और यहाँ पर बचा क्या देखिएगा, अब की बार हमको किस तरीके से चलना है, ये देखिएगा, इससे तो कोई लेना देना है नहीं, बस इसको और छुपा लेंगे तो क्या बचेगा आपका, वन एक्स और वन वाई। इसको आपको सॉल्व करना, ठीक है, बात समझ में आ गई होगी अच्छे से। हमको इसको सॉल्व करेंगे किस तरीके से, ये है वाई जेड, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे जेड माइनस, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो वाई हो जाएगा, फिर माइनस ये है जेड एक्स, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे, एक की मल्टीप्लाई जेड में और इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे माइनस का एक्स, ये प्लस का एक्स वाई है, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे वाई माइनस, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स हो जाएगा, ठीक है। जब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे वाई जेड स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा वाई स्क्वायर जेड, इसकी मल्टीप्लाई करेंगे माइनस जेड स्क्वायर एक्स और इसकी मल्टीप्लाई करेंगे माइनस माइनस हो जाएगा प्लस और ये कितना हो जाएगा जेड एक्स स्क्वायर। ऐसे इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे प्लस का एक्स वाई स्क्वायर और इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो ये माइनस का एक्स स्क्वायर और ये हो जाएगा वाई, ये आ गया। कुछ कट रहा है तो काट देंगे, नहीं तो छोड़ देंगे, ठीक है। तो देखिएगा यहाँ तक तो कोई दिक्कत है नहीं, यहाँ के बाद में देखिएगा सारी चीज यहीं से आगे का खेला है जो भी कुछ है। यहाँ से देखिए एक्स वाई जेड इसको बहुत सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले आप एक्स स्क्वायर को देखो, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, वाई स्क्वायर है, जेड स्क्वायर है। तो हम पहले इस एक्स स्क्वायर वाले टर्म को ये पहले ले रहे हैं क्योंकि एक्स स्क्वायर को क्रमबद्ध तरीके से लेंगे। एक्स स्क्वायर में इसमें से कॉमन ले लूँगा तो यहाँ से जेड बचेगा और इसमें आपका माइनस का वाई बचेगा, ठीक है। अब यहाँ से क्या करना है मेरे को देखिएगा, ये काम खत्म, यानी कि इसका और इसका काम खत्म। अब ये चीज बच रही है आपकी, ठीक है, ये ये चार टर्म बच रहे हैं। इसमें देखिएगा, इसमें आपका वाई जेड वाई जेड है और इसमें आपका एक्स कॉमन दिखाई दे रहा है। मैं ऐसा क्यों ले रहा हूं, पहले मैं इसमें से माइनस का एक्स देखिएगा ध्यान से, इसमें इसमें से और इस पीले वाले में से माइनस का एक्स कॉमन ले रहा हूं, तो यहाँ से माइनस गया एक्स गया तो यहाँ पर जेड स्क्वायर बचेगा, माइनस गया और माइनस गया तो यहाँ पे ये प्लस का माइनस हो जाएगा, एक्स चला जाएगा तो यहाँ पे वाई स्क्वायर बचेगा। अब इसमें से आपको क्या कॉमन दिखाई दे रहा है, इसमें से देखिएगा ये वाले, ये वाले में से आपको वाई जेड कॉमन दिखाई दे रहा है, तो यहाँ से हम क्या ले लेंगे, प्लस का वाई जेड कॉमन ले लेंगे, वो वाई यहाँ से चला गया और जेड यहाँ से चला गया तो यहाँ से केवल जेड बचेगा, फिर माइनस यहाँ से वाई गया जेड गया तो यहाँ पे केवल वाई बचेगा, इस तरीके से। अब देख रहे हैं आप तो एक चीज आपको दिखाई दे रही है जेड माइनस वाई, यहाँ से एक्स कॉमन ले लिया तो ये अपने आप में फॉर्मूला बन गया A square minus B square, यानी कि जेड प्लस वाई और जेड माइनस वाई इस तरीके से, और प्लस वाई जेड है तो ये जेड माइनस वाई इस तरीके से आ जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लीजिएगा आप, तो किस तरीके से सॉल्व करेंगे ये देखिएगा। सबसे पहली चीज यहाँ पे आपको जेड माइनस वाई, ये सॉरी जेड माइनस वाई और जेड माइनस वाई, तो सभी में से पहले जेड माइनस वाई आप कॉमन ले लो तो बचेगा क्या, यहाँ पर एक्स स्क्वायर बचेगा माइनस, यहाँ पर x plus Z plus Y बचेगा और यहाँ पर वाई जेड बचेगा। इसके अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे हम तो क्या हो जाएगा, X square minus X Z minus X Y plus Y Z इस तरीके से बचेगा। इसको और इसको हम और सॉल्व कर देंगे तो z माइनस वाई और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका, इसमें से आप देखिएगा ऐसा करिएगा, z माइनस हमको लेकर आना है तो हम क्या करेंगे, इसमें से, इसमें से और यहाँ से आप कॉमन ले सकते हो, या फिर आप ऐसा करिएगा x इसमें से कॉमन आ जाएगा, तो हम इसमें से x कॉमन ले ले रहे हैं, यहाँ से x कॉमन ले लेंगे तो यहाँ पे बचेगा x माइनस और ये बचेगा आपका y। इस तरीके से मैंने क्या किया है, इस वाले में से और इस वाले में से कॉमन लिया है। अब मैं इसमें से माइनस यहाँ से भी मैं क्या कर ले रहा हूँ, यहाँ से आपका माइनस का z कॉमन ले रहा हूँ, तो यहाँ पे प्लस का x बचेगा, यहाँ पे माइनस का y बचेगा, इस तरीके से। और ये ब्रैकेट बंद, ये इस ब्रैकेट के अंदर की बात चल रही है, z माइनस वाई। अब यहाँ से x minus y, x minus y common दिखाई दे रहा है, तो x माइनस वाई कॉमन ले लूँगा, तो यहाँ से बचेगा x, यहाँ से बचेगा माइनस का z। तो ये आपका पूरा उत्तर आ चुका है, इस तरीके से आपका उत्तर आ जाएगा, ठीक है। अब नीचे आप देखोगे, देखिएगा ये आपका टिक मार्क क्वेश्चन है, इसको आप कर लेंगे। अब ये पूरी एक्सरसाइज आपकी क्या हो गई है, फिनिश हो गई है। ध्यान से समझ लीजिएगा, ये आपकी एक्सरसाइज पूरी फिनिश हो गई है। अब हम एक्सरसाइज चलाएंगे, आपकी एक्सरसाइज चलेगी 4.4, ठीक है। दिखाई नहीं दे रहा है, थोड़ा दिक्कत हो गई है। चलिएगा इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा।